अच्छा, एक सवाल है आप सभी से कि अगर आप घर में जैसे सुबह उठकर सभी लोग नहा धोकर पूजा पाठ करते हैं, तो आप ऐसे में हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, बजरंग बाण पढ़ते हैं, दुर्गा कवच पढ़ते हैं, ठीक है, तो क्या आपके घर के किसी भी सदस्य पर कोई भी भूत प्रेत आत्मा वाली बात हो सकती है, हाँ या ना? दूसरी बात, मतलब कुछ सवाल हैं, आप बताइएगा, क्या आपके घर को कोई भी तांत्रिक बांध सकता है? तीसरा, अगर आप ये सभी पाठ घर में करते हैं तो जो पाठ कर रहा है उस पर कभी भी कोई टोटका क्या असर करेगा, हाँ या ना? इन तीनों के जवाब आप मुझे देंगे। नमस्कार, हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। आप सभी का स्वागत है आपके खुद के यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Chacha Ke Facts. मैं नितिन हूं, कहानियां सुनाता हूं और आज की कहानी जो चल रही है ये मैंने लिख रखे नाम राकेश पूनम प्रीति वाली कहानी है, उसका नेक्स्ट और फाइनल पार्ट है। अभी फिलहाल चैनल का इंट्रो, फिर उसके बाद आकर कहानी शुरू करूंगा। कहीं मत जाइएगा, पूरी कहानी सुनिएगा। हर हर महादेव। कहानी शुरू करने से पहले मेरा सवाल, क्या आप पहली बार आए हैं? ये पहली वीडियो है जो आपके सामने आई है। अगर ऐसा है तो इस कहानी को सुनने के बाद बताइएगा मुझे कि कहानी आपको कैसी लगी। अच्छी लगी तो प्लीज ऑफ कोर्स लाइक के बटन को दबाइएगा, नहीं पसंद आई तो डिसलाइक भी वहीं पर है, उसे दबाने के बाद मुझे बताना जरूर कि आपको एज अ फीडबैक कि क्या पसंद नहीं आया, मुझे कहां सुधार करने की जरूरत है। और कमेंट में लिखिएगा Jai Shree Ram, आपका नाम, आपकी जगह, कौन सी जगह से आप ये वीडियो देख रहे हो। इस कहानी के जो किरदार हैं राकेश, जो कि ढाई साल तक भूत प्रेत आत्माओं के बारे में नई नई जानकारियां इकट्ठी कर रहा था, जो उस किताब में बताया जा रहा था उसे वो फॉलो कर रहा था, जिसकी वजह से घर वालों को धीरे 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 इस पर एक डाउट होने लग गया कि ये ईश्वर की राह पर से हट चुका है। लेकिन वो सारी बातें छोड़िए, क्योंकि इसके पहले वाले भाग को आप जरूर सुनिएगा, तभी आप कनेक्ट कर पाओगे कि यहां तक ये सब लोग कैसे आ गए। और इस पार्ट का डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, आप वो देख लीजिएगा। होता क्या है कि राकेश और पूनम और ये प्रीति जो सामने वाले मकान में रहती है, ये अब एक ऐसे जगह या एक ऐसे समय पर आ चुके हैं जहां से अब प्रेत का खेल शुरू होगा। इनके घर में इन्हें एक साया दिखा, बहुत लंबी काली परछाई दिखी, ठीक है, और चेहरे पर बहुत जो बाल महसूस हुए इनकी धर्मपत्नी को, मतलब राकेश जी की धर्मपत्नी को, पूनम जब सो रही थी तो उसे अपने चेहरे पर पहले तो एक सरसराहट लगी कि मेरे बिल्कुल बाजू में आकर कोई खड़ा हो गया है, क्योंकि चाहे हमने आंख बंद कर रखी हो या हम आधी नींद में भी हों, लेकिन हमारे इर्द गिर्द आकर कोई बैठे तो हमें पता पड़ता है। ऐसे ऐसे साफ पता था। और ये उस वक्त सोई भी नहीं थी, क्योंकि ये मतलब इतनी डर रही थी कि बस चाह रही थी किसी भी तरह से दिन निकल जाए, सुबह हो जाए और मैं यहां से बाहर निकलूं। इसको इसके बिल्कुल नज़दीक पास में आकर कोई खड़ा महसूस हुआ था, लेकिन इसने आंखें नहीं खोली। लेकिन मजबूरन आंख खोलकर इसे चिल्लाकर वहां से भागना पड़ा, क्योंकि इसने एक बहुत भयानक, बहुत अजीब सा, लंबा सा एक ना जाने कैसे डिस्क्राइब करूं, उन्होंने जो चेहरा बताया, कहते हैं कि वो ना चेहरा जो था कुछ इंसानी लड़की और कुछ एक जानवर का सा लगा था। मतलब उसका आधा फेस कुछ किसी जानवर का लग रहा था और आधा फेस एक लड़की का लग रहा था। औरत, और बड़ी भयानक सी उसकी शक्ल थी। चिल्लाई, दरवाज़ा खोलकर भागी। अब ये सारी बातें होने के बाद जो इधर उधर लोग भी खड़े थे, उन्होंने सभी ने ये बताया कि इनका मानसिक संतुलन ठीक नहीं है पूनम जी का। इनके पति ने इस बात को जब सुना तो सभी से कहा कि बस मैं ये आप सभी को बताना नहीं चाहता था, इसकी मानसिक स्थिति ठीक नहीं है, ये लड़की आ, कुछ अजीब सा बर्ताव करने लग जाती है। गांव में सब लोग इसे आ, यही बोल रहे थे कि शहर में जाकर किसी को दिखाओ, तो मैं यहाँ किसी मंदिर में या कहीं जाऊंगा, किसी मौलवी से, किसी भगत से मिलूंगा, न जाने क्या समस्या है बेचारी के साथ। सब लोग चले गए यहाँ से, बात पर एकदम पर्दा। ये हंसने लगा। बहुत जल्दी लोग सामने वाले की बातों पर आ जाते हैं। अब प्रीति ने यहाँ पर राकेश से कहा कि आप भाई साहब बुरा मत मानिएगा, दीदी मेरे साथ रुक जाएगी और मैं अपने हस्बैंड को आपके घर भेज देती हूँ, और जब सुबह दफ्तर जाने वाली बात होगी तो नहाकर आप वो यहाँ से चले जाइएगा। मतलब कुछ ऐसा सा रहा। इसने भी हाँ कर दी कि ठीक है। प्रीति के जो पतिदेव हैं वो भी आ गए थे और इन दोनों ने कहा कि चलिए ठीक है, आप दोनों आराम करो, हम यहाँ रुक जाएंगे। अब ये दोनों वो लोग हैं जिन पर वो प्रेत या जिन पर वो चुड़ैल अपना पकड़ बना चुकी थी। ये दोनों एक साथ ही हैं यहीं इसी कमरे में, और वो दोनों वो हैं जो कि माध्यम थे जिनको दिखाना था कि हम कौन हैं। आप समझ रहे हो ना, कहानी में किसी तरह का कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। अब सामने वाले कमरे में हैं राकेश और प्रीति के हस्बैंड, ठीक है। सब लोग जो बिल्डिंग के इकट्ठे हुए थे सब लोग चले गए। पूनम ने प्रीति को सारी बातें बताई कि मैंने किसी को आवाज़ को इनसे बात करते सुना, उसके बाद वो सरकता हुआ हमारे डबल बेड के कॉर्नर से हमारे तक आया और मेरे पास खड़ी थी। मेरी आंख खुली तो वो बड़ी भयानक, बहुत डरावनी थी। प्रीति ने कहा कि जिसको मैं देख पा रही हूं क्या वो ऐसी दिख रही थी, तू किसको देख पा रही है? तो कहती है कि पलट कर देखो, आईने में, आधे आईने में कोई मुझे खड़ा दिख रहा है, जबकि आईने में ये दोनों हैं, मतलब जो इनके सामने शीशा लग रहा है। बहुत बार बता चुका हूं, ना जाने अब मेरे को ऐसा लगता है कि बताना चाहिए कि नहीं बताना चाहिए कि जो डबल बेड है आपका, जो आपका बेडरूम है, आप शीशे को एकदम उठकर ना देखें, इस तरह से होना चाहिए। ठीक है, सम, समझा पा रहा हूं बातों को, क्योंकि ना जाने कब कौन सा ऐसा समय आ जाए कि जब उठकर आपने अपने आप को देखा और आपके साथ इर्द गिर्द कोई शीशे में दिख गया जो कि आपके साथ नहीं है, तो प्रीति ने पूनम से कहा, जिसको मैं देख पा रही हूं क्या वो यही है जो कि तुम्हें उस घर में दिख रही थी? अब इसकी हिम्मत तो हुई नहीं, लेकिन देखना भी जरूरी है। इसने पलट कर देखा तो शीशे में, हाँ आधे शीशे में, थोड़ा सा कॉर्नर की साइड में, इस तरफ मान लो या इस तरफ मान लो, वो ही चेहरा डरावना वाला, भयानक वाला दिख रहा है। ये कांपने लग गई। कांपते कांपते डरते डरते बोलती है कि मुझे घर जाना है, मैं यहां नहीं रुक सकती, मुझे घर जाना है दीदी, मेरे को नहीं समझ आ रहा ये सब मेरे साथ क्या हो रहा है। अब ये प्रीति हंसने लग गई एकदम से और इसने अपना सिर घुमाना शुरू कर दिया। जैसे ही उसने ये हरकतें शुरू करी, इसने हिम्मत करके पूनम ने अपने आप को इस कमरे से बाहर कर लिया, भाग के बाहर आई। अब इसे समझ नहीं आ रहा कि सामने वाला दरवाजा खटखटाऊं या नहीं, क्योंकि वहां भी वही सब कुछ हुआ था, अब यहां पर भी हो रहा है। लेकिन एक चीज बड़ी अजीब सी है कि इस पर प्रेत ने अभी तक अपना कोई खेल क्यों नहीं दिखाया या इसे क्यों नहीं पकड़ा, प्रीति क्यों पकड़ में आई? बहुत सारी वजह थी। सबसे बड़ी और पहली वजह यह कि प्रीति प्रेग्नेंट थी। प्रीति को उसके हाल पर छोड़कर यह कमरे से बाहर आई और अपने घर को दरवाजे को ना खटखटाते हुए ये यहां से भागकर बाहर निकली। जब इस बिल्डिंग से बाहर आई तो इसे लगा कि ना जाने कितने साल से ये किसी ऐसे जंगल में है जहां पर सांस आ ही नहीं रही थी। बाहर आते ही इसे एकदम से सांस आई। अब जब ये इस बिल्डिंग से भागकर बाहर आई तो सामने ना एक सब्जी का ठेला लगा हुआ था, जिस पर एक बुजुर्ग आदमी खड़े थे और एक महिला थी। इसको देखा तो वो महिला इनके पास आई और पूछने लगी कि बिटिया क्या बात हो गई, सब ठीक है? तू इस तरह से हाँफती हुई बाहर आई है, सब ठीक है? उसने कहा ना माई कुछ भी ठीक नहीं है, मुझे बस मेरे घर जाना है। हाँ हाँ घर चली जाइए, क्या तेरे तेरे को किसी ने यहाँ पर परेशान किया किसी ने? नहीं कुछ नहीं, सब ठीक है। फिर बाबूजी ने कहा कि देख बिटिया, हम तेरे मम्मी पापा की उम्र के हैं, माता पिता समझ, और बता तो सही क्या बात हुई, तू बैठ जा एक मिनट, पानी वानी पी। ये इनके पास बैठी, पानी वानी पिया। फिर उसके बाद बताती है कि मुझे ना आ, कल से डर लग रहा है मेरे घर में, हमारे घर में प्रेत है और मुझे नहीं समझ आ रहा कि मैं क्या करूं क्या ना करूं, और बस मुझे घर जाना है। इससे पूछा रहती कहाँ है, घर कहाँ है? ना इसे घर का याद रहा, ना इसे गांव का नाम पता, ना इसे पतिदेव का नाम याद रहा। ये मानिए कि अपनी जो एक सोचने समझने की शक्ति थी या याददाश्त थी, ये उस कमरे में छोड़ आई थी। इससे पूछा तुम्हारा नाम क्या है बिटिया? इसे नाम नहीं ध्यान अपना, और जोर दे रही है तो सिर में ऐसे दर्द बढ़ रहा है, ना जाने क्या हो रहा है। और इसकी पलकें जब भारी शुरू हुई होनी और आंख पलटने वाली थी, ऐसा ये सब्जी वाली जो आंटी थी ये बताती हैं कि उन्होंने तुरंत उस वक्त ना जाने क्या पढ़कर इसके सिर पर से नींबू उतार दिया। ये आपको आता है ना, पता होगा ये तो, नजर उतारना या प्रेत बाधा अगर लग रही है और आपने ये तुरंत काम किया है तो फर्क पड़ जाता है।
जब उन्होंने आंटी ने ये काम किया, माता जी ने ये काम किया, उसके बाद तुरंत अपना नाम बताया। कहती है मेरा नाम पूनम है, पति का नाम राकेश है और मेरी जो सामने दोस्त है जो इस तरह से करने लग गई है, उसका चेहरा अजीब सा होने लग गया था, आ, उसका नाम प्रीति है, आप उसकी मदद कर दो। बिटिया हम इतना कुछ नहीं जानते, लेकिन हाँ जो समस्या है हम उसे भाप सकते हैं कि है क्या कमरे में, आप चलो मेरे साथ। बेटा अभी तो हम कैसे जाएं सब्जी का ठेला छोड़कर, लेकिन एक काम कर, तू जाकर उस कमरे में हम कुछ सामान देंगे वो रखा। मैं नहीं जा सकती, अगर आप मेरे साथ चलोगे तो मैं जा सकती हूँ, वरना नहीं जा सकती। अब इन्होंने अम्मा जी ने पूछा कौन सा वाला कमरा है, कौन सा वाला घर है। ये बात कर रहे थे और जो बिल्डिंग है जिसमें ये रहते हैं वो इनके ठीक सामने है, ठीक है, आप समझ रहे हो ना, जो सब्जी का ठेला है वो रोड के इस तरफ है, तो यहां से वो बिल्डिंग दिख रही है। उन्होंने ऐसे ही पूछा कि कौन सा वाला कमरा है, कौन सा वाला मकान है। तो प्रीति ने कोई कंफ्यूजन ना हो अपने दोनों हाथ बाहर करे, जैसे उसे सुन लिया हो कि कौन से वाले घर में आना है। जैसे ही उसने खिड़की से अपने दोनों हाथ बाहर करे तो पूनम ने कहा यही वाला कमरा है, यही वाला घर है, और वो मेरी दोस्त है जो कि खिड़की पर खड़ी है। तो अम्मा जी ने कहा ये दोनों? पूनम ने कहा कि दोनों नहीं, वो अकेली ही है कमरे में। अब अम्मा जी ने जो देखा उसे देखने के बाद इन्होंने अपने पतिदेव को वो बात बताई, जो सब्जी लगाते हैं ना भाई साहब, कि कमरे में मुझे वो दिखी है। तो उन्होंने कहा वो तो नहीं हो सकता खैर, लेकिन अगर वो है तो इन्हें ये कमरा, ये बिल्डिंग ये छोड़नी ही पड़ेगी, क्योंकि वो नहीं जाएगी जिसके बारे में तुम बात कर रहे हो। अम्मा जी ने इनसे ये कहा कि फिलहाल अभी हम नहीं जा पाएंगे। नहीं आप ऐसा क्यों बोल रहे हो? कह रहे आपकी जो मित्र है वो गर्भवती है, प्रेग्नेंट है। उसने कहा हाँ। क्या वो अपने आप आ सकती है अगर तुम उसे बुलाओ? बाहर अपने आप आ सकती है, क्योंकि उसके कमरे में नहीं जा पाएंगे हम। आपके पतिदेव कहाँ हैं? वो सामने हैं, उनको बुलाकर लाओ आप। अब ये हिम्मत करके वापस से अपने फ्लैट तक पहुंची। दरवाजा खटकाकर आवाज देती है, अंदर से कोई आवाज नहीं आई। थोड़ा सा जोर दिया तो दरवाजा खुला हुआ था। दरवाजा जैसे ही खोलकर देखा तो दोनों कमरे में है नहीं। हो सकता है काम पर चले गए हो, अब काफी समय हो गया। जब ये वापस जा रही थी तो चलते चलते इसने थोड़ा सा प्रीति के कमरे की तरफ भी नजर करी। वो हल्का सा दरवाजा खोलकर देख रही थी और हाँ, उसके चेहरे के साथ एक और चेहरा उसके सिर के ऊपर से दिख रहा था। दो लोग हैं, लेकिन जो चेहरा ऊपर है वो अच्छे से क्लियरली इसे नहीं दिखा।
ये इस तरह से थर थर कांप रही थी ना कि इसे कहते हैं खुली आंखों से भूत प्रेत देखने। ये बिल्डिंग से भागती हुई वापस बाहर आई और कहती है कि मेरे हस्बैंड और वो जो भाई साहब हैं शायद काम पर चले गए हैं और कोई है नहीं मेरी मदद करने के लिए। अब इन दोनों को बड़ा अफसोस हो रहा है कि हम चाहकर इसकी मदद नहीं कर सकते, क्योंकि वो जो दिखी है उसकी चेतावनी है इन दोनों को, ना जाने कैसे कब क्या हुआ कि मेरे सामने तुम या तुम्हारे सामने मैं अब रास्ता नहीं काटूंगी और ना तुम काटोगे। अगर मैं किसी के ऊपर एक अपना खेल शुरू करने वाली हूं तो तुम आकर उसको रोकोगे नहीं। एक तरह का वादा कह सकते हैं, प्रॉमिस, जो कि निभाना पड़ता है, वरना बहुत बड़ी समस्याएं हो जाती हैं। जब प्रेत जाते हैं ना, ठीक है, तो वो एक प्रॉमिस के साथ जाते हैं कि आप ऐसा करोगे या ऐसा नहीं करोगे। और हाँ, अगर प्रॉमिस तोड़े जाते हैं तो आप उम्मीद नहीं लगा सकते वो कितना भयंकर खेल दिखा दे। इन दोनों ने साफ मना कर दिया कि बिटिया हम सिर्फ तब तक मदद कर सकते हैं जब तक हमारे साथ कोई हो, क्योंकि हम उसके कमरे में जा नहीं सकते और जो हम बोल कर देंगे, पढ़ के देंगे, वो उसके पैर से छूकर जमीन पर रखना है। तुम उसके कमरे में जा नहीं रही हो तो मदद कैसे करें। इसने कहा चलिए आप मुझे दीजिए, मैं अपनी दोस्त के कमरे में जाऊंगी। दोस्ती अभी कितने दिन पहले हुई है और इतना इसे जब डर लग रहा है और कांप रही है, उस बिल्डिंग के उस माले पर पहुंचने के बाद इसके हाथ पैर ठंडे होने लग जाते हैं, साफ साफ इसे सामने प्रेत दिख रहा है, उसके बाद भी अपनी दोस्त की मदद करने के लिए जा रही है। अब इन्होंने क्या करा, कोई चीज देखिए, उतारा और रोकना, इन दोनों में फर्क होता है। ये उतारा नहीं है जो ये कर रही है, एक तरह से बला किसी और पर आ जाएगी। आप समझ गए? जो वो प्रेत है उसे इस शरीर पे से हटकर एक अलग स्थान मिला तो वो तुरंत वहां जाएगा और उतनी ही देर के अंदर आपको वो जगह छोड़नी होती है। इन्होंने कुछ कर कराकर नींबू पढ़कर इसे दिए गए। बताते हैं कि सोलह सत्रह नींबू थे। उसे बताया गया कि इनमें से कोई सा भी एक नींबू, ठीक है, लेकर उसके दोनों पैर के अंगूठों पर छुआकर वहीं जमीन पर छोड़कर अपनी दोस्त का हाथ पकड़कर आ जाना। कुछ नहीं करना, कुछ नहीं करना तुम्हें, बाकी का जब यहां आ जाओगी तब बताएंगे। ये डरती हुई गई। इसने दरवाजा खटखटाया तो अंदर से आवाज आई, आ रहा हूं, आ रहा हूं। प्रीति की आवाज के साथ एक आ रहा हूं आदमी की आवाज लगी। उसने जब हल्का सा दरवाजा खोला तो प्रीति के आधे चेहरे पर ना मिट्टी सी लग रही थी और एक बिल्कुल साफ था, जैसे कि कोई अपने जैसा बना रहा है उसे, तैयार हो रही थी वो।
अजीब है ये कि मतलब एक तरफ तो काजल भी लग रहा है और एक तरफ आंखें बिल्कुल सूखी हैं, या कुछ मतलब चेहरा अजीब है उसका इस वक्त। ये हल्का सा दरवाजा खोल के ना उसके पैरों की तरफ नींबू रखने की कोशिश करती है, जबकि उन्होंने बताया था कि कमरे के अंदर जाकर करना ही है, बाहर से नहीं। बाहर से तो समझ आ जाएगा कि तू करने क्या आई है, समझ रहे हो? प्रेत तुमसे ज्यादा चतुर चालाक होते हैं। इसने जैसे ही उसमें से एक नींबू निकालकर इसके पैरों की तरफ करा तो इसने पैर हल्के से पीछे कर लिए और हंसने लगी। क्या कर रही है, क्या कर रही है, आ अंदर आ। अब उसने इसे अंदर बुलाया और ये अंदर आ गई। जैसे ही ये अंदर आई है तो इसने ताली बजा बजा कर कमरे के अंदर गोल गोल ऐसे चक्कर काटने शुरू कर दिए। एक तरह से कह सकता हूं कि प्रीति पूनम के चक्कर काट रही थी और चक्कर काटते काटते उसके बाल खुल चुके थे। और जब वो इस तरह से घूम रही थी तो हाँ, उसको किसी ने पकड़ रखा है, समझ रहे हो? कोई एक औरत है, भयानक सी, डरावनी सी कह लो, काला परछाई साया क्या है, उसने इस तरह से आ, मतलब यहां से कंधे से हाथ निकाल कर उसको ऐसे पकड़ रखा है। कोई इंसान हो तो हाथ ऐसे छुड़वा दो आप कि छोड़ मेरे दोस्त को और जा यहां से, प्रेत है <laughs> छुड़वा दोगे? अब भागते भागते इसे कहते हैं कि दोस्त के लिए थोड़ी सी मदद करना। इसने जय श्री राम जय श्री राम बोलना शुरू करा तो उसकी हंसी ना एक गुस्से में बदलती जा रही थी, मतलब वो गुस्सा हो रही थी, ये जो तू बोल रही है। राम से बड़ा राम का नाम, और यहां दिख गया इसे। इसने पूरी हनुमान चालीसा नहीं पढ़ी, दुर्गा कवच नहीं पढ़ा, कुछ नहीं पढ़ा, कोई ऐसा नहीं कि बैठकर इसने बहुत लंबे हवन कर दिए, नहीं, कुछ नहीं करा। जय श्री राम बोले जा रही थी और बस मौका ढूंढ रही थी किसी भी तरह से मैं अपनी दोस्त के दोनों पैर पर, अंगूठों पर ये नींबू लगा पाऊं। अब यहां इसने घूमते घूमते ताली बजानी शुरू कर दी और इस वक्त ना वो अपने सेंस में है ही नहीं, जो प्रीति है उसे पता ही नहीं है वो क्या कर रही है। इसके हाथ से ये जो नींबू का थैला है वो छूट गया और गलती से इत्तेफाकन ना जाने कैसे एक ही नींबू पर इसके दोनों पैर लगे। पहले एक बार लगा, फिर जब ये घूम रही थी तो दोबारा उसी पर लग गया। ये एकदम वहीं खड़ी हो गई सीधी। उन्होंने बताया था कि जैसे ही तुम नींबू छुआ दो उसके बाद अपने दोस्त के हाथ पकड़कर उसे कमरे से बाहर ले आना। कमरे का दरवाजा खुला हुआ है, कोई इसकी मदद के लिए नहीं है। हाँ, आते जाते लोग देख रहे हैं ना जाने क्या हो रहा है, क्योंकि भूत प्रेत वाले में ना आदमी ज्यादा देर वहां क्योंकि भूत प्रेत वाले में ना आदमी ज्यादा देर तक वहां रुकता है नहीं और रुकना भी नहीं चाहिए, ठीक है। उतारा जब हो रहा हो तो थोड़ा सा दूरी बना लो और उस वक्त कोई भी पाठ करते रहना। अगर बाई चांस आप ऐसा कुछ देखने का इंटरेस्ट रखते हो ना कि अरे भूत प्रेत आत्मा वाला चल रहा है भाई देखें तो सही, किसी पर अगर उतारा हो रहा है, कोई झाड़ा लग रहा है, तो प्लीज ईश्वर का नाम जपते रहना उस वक्त, या वो जगह छोड़ दो, क्योंकि वहां से हटने के बाद उसे कोई तो स्थान चाहिए। बहुत कम ऐसे प्रेत होते हैं जो कि एकदम से मुक्ति ही मिल जाए जिन्हें। ना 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 ना, आसपास ही होते हैं।
इस घर को छोड़ा, ये वाला घर खाली है। समझ गए क्या बताया मैंने? ऐसी जगह तो रुकना भी नहीं चाहिए। ऐसे ही काम कर रहे थे लोग, बस देखते हुए जा रहे थे, रुक कोई नहीं रहा था। इसने अपने दोस्त को, मतलब पूनम ने प्रीति का हाथ पकड़ा और जब ले जा रही थी तो इसे साफ पता चल रहा था कि ये मेरी दोस्त का हाथ नहीं है। पुरुषों के मुताबिक देखा जाए तो महिलाओं का हाथ थोड़ा सा सॉफ्ट रहेगा। अब इसे एहसास हो गया कि इसने जो हाथ पकड़ा है ये इसकी दोस्त का नहीं है, क्योंकि इसने जब कहा ना कि चल कहाँ चलना है, तो वो बहुत पीछे से आवाज आई है। कमरा बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन वो कमरे की दीवार से लगी हुई है, इतनी दूर की है मान लो, और हाथ इसने इधर पकड़ रखा है। हंस के क्या बोलती है, चल कहाँ चलना है। अब ये पलटे तो कैसे पलटे, क्योंकि वो तीव्र गति से काम करते हैं। फिर इसने हाथ पकड़ा हुआ है, हाथ पकड़ा हुआ है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। सामने वो अम्मा बाबूजी आ गए, वही जो सब्जी वाले हैं जिन्होंने ये सब नींबू वगैरह दिया था। जैसे ही वो सामने आए, इसने, पूनम ने दरवाजा बंद कर दिया, जबकि इसे इस कमरे से बाहर निकलने के लिए एक सहारा मिल गया था, बस वो आ गए, अब तो बाहर निकलना है। जैसे ही वो दोनों आए, इसने दरवाजा बंद कर दिया। अब ये हंसने लग गई, खुद हंस रही है अब ये प्रीति, मतलब वहां से बार बार ये बोल रही है कि पूनम दरवाजा खोलकर बाहर चलना, तू ऐसा क्यों कर रही है मेरे साथ। ये पलट गया। अब ये घूमना शुरू हो रही है और इसके साथ जो साया है वो प्रीति को दिख रहा है। जबकि मैंने बताया ना कि प्रीति प्रेग्नेंट है, तो इनके माध्यम से वो ज्यादा दिखते हैं। प्रीति को इतना डर लग रहा था इस वक्त कि इसने खिड़की खोलकर बस कुछ ही सेकंड में मदद के लिए शायद बाहर एक छलांग लगानी थी, और ये वो नहीं चाह रही थी, ये कोई और चाह रहा था। अब यहां ना एक अजीब सा डर का सा माहौल हो रहा था कमरे के अंदर। तभी अम्मा बाबूजी आ गए इस घर में अंदर, जो कि एक तरह का प्रॉमिस करके रुके हुए थे, या वो रुका हुआ था प्रेत। जैसे ही वो दोनों अम्मा बाबूजी दरवाजा खोलकर अंदर आए तो उनके साथ साथ पूनम और प्रीति के पतिदेव भी अंदर आए। उन्हें शायद वो बाहर मिल गए थे, कुछ समझाया, कुछ बताया। तो इन सभी के हाथों में एक कलावा था। ध्यान से सुनिएगा ये वाली बात। एक कलावा जो कि अम्मा जी ने पकड़ रखा है, फिर वही कलावा बाबूजी के पास है, बाबूजी ने भी उसे पकड़ रखा है, और बाकी दोनों जनों ने जो पतिदेव हैं, उन्हें यह पता है कि प्रीति पर प्रेत का समस्या है, और है किस पे इस वक्त? पूनम पर। ये सब लोग यहां से, क्योंकि जैसे ये लोग अंदर आए थे ना, ये पूनम एकदम नॉर्मल हो गई थी, एकदम चुपचाप, वो लग ही नहीं रहा था कि इस पर कुछ है। हाँ हाँ, ये खेल ऐसे ऐसे दिखाते हैं कि आप किसी भी भगत के पास लेकर जाओगे कि इस पर कुछ है, वो देखकर कहेगा नहीं कुछ नहीं है, क्योंकि उस वक्त वो हट जाता है। जैसे ही आप वापस घर पे आओगे वो वापस आ जाएगा।
ये गए और प्रीति को इन्होंने कलावे से जब इस तरह से बांधा तो वो कहती है कि मैं तो ठीक हूं, आप क्या कर रहे हो ये सब? हाँ हाँ हमें पता है कि तू ठीक है। और वो वहां दांत किटकिटाने लगी। और ये कलावा ऐसा था कि एक बार जिस पर इन्होंने छुआ दिया, बांध दिया मतलब, तो ये उस पर से हटाकर दूसरे पर नहीं बांध सकते। वो वहां हंस रही है। उसने जैसे ही ताली सी बजा बजा कर नाचना सा शुरू कर दिया, बड़े अजीब सी तरीके से, ना जाने क्या कर रही थी। तो जो इनके पतिदेव हैं राकेश जी, वो धागा वगैरह सब छोड़ते हैं, कलावा वगैरह सब छोड़ते हैं और उसके पास जाकर उसके दोनों हाथ पकड़ लेते हैं और कहते हैं कि क्या कर रही है, घर चलना है, हम घर चल रहे हैं, लेकिन ये सब मत कर, चल। अब उन्होंने जब उसे चल कर आना, मतलब इस तरह से कंधे पर हाथ लगाकर आगे कर रहे थे, तो वो हिली नहीं इनसे। और हंस के उसने अपना जो नाम बोला, अम्मा बाबूजी एकदम बोलते हैं कि हमसे हुई है गलती, तू इन दोनों बच्चों को, इन सभी बच्चों को जाने दे, हमसे हुई है गलती। अब वो ना करे और इस, इस तरह से चेहरा हिलाए कि इस कमरे से तो अब कोई बाहर नहीं जाएगा। हाँ, खिड़की का माध्यम इस्तेमाल करो और हाथ पैर तोड़वा लो अपने, लेकिन कमरे से, दरवाजे से नहीं जाने दूंगी। उन सभी की रक्षा करी। वो कौन है या कौन था? यहां पर ना एक बड़ी अजीब सी बात हुई। इनके कमरे में एक बहुत तेज इन्हें ऐसा लगा जैसे रोशनी हुई, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ दरवाजा दिखा, ना बीच में बेड दिखा, ना कोई अलमारी, ना कोई कपड़े, ना कोई सूटकेस, कुछ नहीं दिखा, सिर्फ दरवाजा दिखा, खिड़की वगैरह कुछ नहीं, इन सभी को। और ये उस दरवाजे से बाहर आए। ठीक है, दरवाजे से बाहर आने के बाद इन सभी ने हनुमान जी की मूर्ति देखी। पूरी बिल्डिंग में कोई हनुमान जी की मूर्ति नहीं है। और सब बता रहे हैं कि हमने उन्हें एक मतलब केसरी रंग के जैसे गर्म कपड़े होते हैं ना, इसमें देखा है, और उनका चेहरा दूसरी तरफ है। अधिकतर हमने जो चेहरा देखा है उससे पलटा हुआ चेहरा है हनुमान जी का, लेकिन आंखें इनकी तरफ थी। इन सभी ने देखा है और ऐसी कोई मंदिर की मूर्ति इनके इर्द गिर्द इस जगह है ही नहीं, कहीं नहीं है। और जब ये बाहर आए, उन सभी ने कहा कि हमें हनुमान जी ने बचा लिया, हमें हनुमान जी ने मुक्त कराया। इनमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो कि बहुत ज्यादा पूजा पाठ करता हो। अम्मा जी किसी वक्त कोशिश कर रही थी सिद्धि प्राप्त करने की, लेकिन देखिए पॉसिबल आप भी जानते हो कितना है। मुझसे लोग पूछते हैं, मैं उन सभी से कहता हूं कि ये जो चालीस दिन वाला होता है ना, अच्छे अच्छों पे नहीं हो सकता। मैं सच बता रहा हूं। पहली बात तो आपका मन कितना साफ है, आप कभी जिंदगी में क्या आपने नॉन वेज खाया नहीं खाया, आपने जिंदगी में कभी कोई गलत कार्य करा नहीं करा, किसी के आए गए में आप गए नहीं गए, बहुत सारी चीजें होती है, बहुत सारी बातें होती हैं। चालीस दिन छोड़िए, आठ दिन के बाद का दिक्कत कर देता है।
हनुमान जी की भक्ति आसान नहीं होती है। सिद्धि आई I mean mean, भक्ति तो करें तो बहुत ही अच्छा रहेगा, जिंदगी में खुशियां आएंगी। ये सभी लोग बाहर आए, इन्होंने बहुत सारे लोगों के बीच इस भीड़ में अपने बारे में सभी कुछ बताया, हमने क्या महसूस करा, लेकिन किसी को भी इस बात पर यकीन नहीं, तुम झूठ बोल रहे हो। दस मिनट तक के लिए यकीन नहीं हुआ था। अम्मा बाबूजी को लोग मूर्ख और पागल वगैरह कहने लग गए थे, क्योंकि उनकी हालत ऐसी ही हो गई थी, क्योंकि उन्होंने एक तरह से वादा तोड़ दिया ना, तो उसने इन्हें थोड़ा सा अपना खेल दिखा दिया था दोनों को, अम्मा बाबूजी को। तो अम्मा ने यह कहा कि अगर ऐसा नहीं है तो वो कमरे पे जाके देख लो, अपने आप पता पड़ जाएगा अंदर कौन है। ये सभी लोग गए। भूत प्रेत आत्मा कौन नहीं देखना चाहता, सब लोग। लेकिन ये दोनों परिवार और अम्मा बाबूजी नहीं गए। ये पहली बार ऐसा हुआ था कि तकरीबन सोलह सत्रह लोग अंदर जाने के बाद रास्ता भूल गए थे कि हमें बाहर किधर से जाना है। ये रो रहे थे, इनके चीखने चिल्लाने की आवाजें आ रही थीं। बाहर लोग और आ गए थे, क्योंकि देखिए तमाशा देखने वाले कम थोड़ी ना है, भीड़ तो लग जाती है, मदद करने वाले बहुत कम होते हैं जो अपनी तरफ आए। लेकिन जब बाहर से दरवाजा खोल दिया गया, उसके बाद भी वो जगह नहीं ढूंढ पा रहे थे कि हमें बाहर किधर से आना है। जो बाहर लोग खड़े हैं वो कह रहे हैं कि अरे आप आइए ना अंदर, अंदर क्यों हैं आप, क्या हुआ, सब कुछ ठीक है। लेकिन उन्हें दरवाजा दिखे तो वो बाहर आए ना। बहुत लंबे समय तक रहा ये खेल। लेकिन कहते हैं कि इस परिवार ने यहां से पलायन कर दिया था, दोनों परिवार ने। लेकिन इन्होंने बताया कि हमने यहां से फिर ये वाली बिल्डिंग, ये कमरा ऑफ कोर्स छोड़ दिया था उसने, लेकिन हमें नहीं छोड़ा। बहुत समय तक, बहुत वर्षों तक राकेश पर वो अपना खेल हर पंद्रह बीस दिन में एक बार दिखा देती थी। घर वालों को पता था कि राकेश पर घर वालों को पता था कि राकेश पर इस वक्त कुछ आ चुका है, तो उसे सब लोग घर वाले भी दूर रहते थे, उसे कमरे में छोड़ दिया जाता था। बड़ी अजीब बात बताऊं, पूजा पाठ करता था ये लड़का, उसके बाद ज्यादा करने लग गया। और जब जब ये पूजा करता था तब तक इसे लगता था कि बस पूजा खत्म होते के साथ ही किसी की चपेटे में आ जाऊंगा, और ऐसा हुआ। एक बात बड़ी अजीब सी बताऊं कि पचास से ज्यादा मौलवी और भगत इस पर कोशिश कर चुके थे इस प्रेत से बाहर लाने की, किसी पे कुछ ना हुआ।
ये तकरीबन अस्सी पचासी किलो के हुआ करते थे, लेकिन इतने वर्ष, इतने समय तक वो प्रेत धीरे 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 करके इनको अपनी दुनिया की तरफ खींच रहा था, तो वजन रह गया सत्ताईस अट्ठाईस किलो। लेकिन उनके चेहरे को देख कर ना ऐसा लगता था जैसे कि ये कोई बुजुर्ग है, मतलब वो एक ग्लो जो होता है ना चेहरे पर, चमक जो होती है, वो तो जा चुकी थी। और इतने वर्ष इन्होंने उसके साथ अपने आप को रखा और बताते हैं कि उसके लिए खाना भी निकालना शुरू कर चुके थे, क्योंकि वो जो कह रही थी, जो बता रही थी, इन्हें करना पड़ता था घर के अंदर, और इनके कमरे में भगवान जी की प्रतिमा फोटो है, तब ये कर रहा था। सत्रह बार मेहंदीपुर बालाजी गया था। पहली बार में ही सब कुछ सही हो चुका था, लेकिन जो मना करते हैं नहीं समझ आती लोगों के, प्रसाद खाना है नहीं खाना है, कौन सा खाना है कौन सा लाना है, कुछ नहीं पता। सही हो गया था ये पहली पहली बारी में ही, लेकिन इसने खेल ऐसे ऐसे वहां कर दिए, मतलब इसने नहीं, उस प्रेत ने अपनी सीमा के बाहर, जो बालाजी की सीमा उसके बाहर, इसके साथ ऐसे ऐसे खेल करा दिए कि हाँ उसके बाद बहुत समय लगा। आठ बार ये वहां धाम पहुंचने के बाद भाग गया था, इसे पकड़ कर लाया गया। फिर इसने कह दिया कि दर्शन नहीं करूंगा, वापस चलो, नहीं तो इसे ले जाऊंगा मैं, ये लड़का है राकेश। तो इसलिए मुझे बोलना पड़ा कि मेहंदीपुर बालाजी सत्रह बार गए थे। आज ये ठीक है, लेकिन कहते हैं कि मैं इतने डर में हूं नितिन भाई कि अगर मुझे किसी ने कह दिया कि हमारे ऊपर वाले माले पर, अब ये मयूर विहार बताया था शायद वहां रहते हैं, कहते हैं हमारे घर में कुछ नहीं है, मेरे ऊपर कुछ नहीं है, मेरी फैमिली पर कुछ नहीं है, अम्मा बाबूजी भी अब गांव से मेरे साथ रहते हैं, लेकिन मुझे अगर कोई कह दे कि हमें हम, हमारे घर पर ऊपर वाले माले पर फ्लोर पर कोई दिखा तो मैं नहीं जाऊंगा, दो महीना तीन महीना कभी नहीं जाऊंगा। इतना डर, इतना भय है मेरे मन में। और मैंने इन्हें कहा ना कि आप हनुमान चालीसा करो, दुर्गा कवच पढ़ो, तो कह रहे सब पढ़ता हूँ, उसके बाद भी मेरे को मेरे पास बैठी दिखती है वो, क्या करूं। लेकिन हाँ, फिलहाल से कहते हैं कि 2023 में फरवरी के बाद मुझे ऐसा लगता है कि मुझे अब वो नहीं दिख रही और मैं देखना भी नहीं चाहता। आज की कहानी इतनी ही है। आज की कहानी आपको कैसी लगी बताएगा ज़रूर। अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट में लिखिएगा जय वीर बालाजी महाराज, आपका नाम आपकी जगह। किसी बात पर यकीन हो ना हो सब अलग मैटर है, बस एक बात ध्यान रखो, ईश्वर चमत्कार करते हैं, बाकी कोई नहीं। So thank you so much for watching. मेरा नाम नितिन है, मुलाकात करूंगा आपसे एक अगली वीडियो में। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ, धन्यवाद।